नमस्कार वाहला विध्याथी मित्रों, स्वागत छे आपसर्व विध्याथी मित्रों नु तमारी पोतानी युटूब चेनल मा आजे आपने धोरन साथ ना सामाजिक विग्नान विशे ना पार्ट नमब त्रण मुगल सामराज्य निस्वध्यन पोतिनु जम्पोन स्वल्यूशन मेल विशू आपने या चेनल मा धोरन साथ सामाजिक विग्णान विशे ना बद्राज पातनी स्वध्यन पोतिनू सोल्यूशन मुखी दिधेल छे तेनी लिंक डिस्क्रिप्चन बोक्स मा आपी दिधी छे तो तेमा चार विकल्प छे जवाब मा आवसे विकल्प बी युद्मा तोपनो उप्योग कर्यो तेर बातेमा बिजुची पाणी पतनों बिजुद कोनी कोनी वचे थयू हतो तो जवाब मा आवसे विकल्प सी अकबर अने हेमू तो जवाब मा आउसे विकल्प बी शेर्षा सुरी तो जवाब मा आउसे विकल्प सी अक्बर अने राणा प्रताप तो जवाब मा आउसे विकल्प बी टोडर मल 10 मुझे नीचेना माठी कईया राजबीने छत्रपतीनू बिरुट मल्यू हतु तो जवाब मा आउसे विकल्प ए शिवाजी तो जवाब मा आउसे आगरा बी जुछे राणा प्रतापने आर्थिक मंदर करना दान वेर खाली जग्या हता तो जवाब मा आउसे वेर भामाश्या त्री जुछे हुमायूनो अर्ट खाली जग्या थाई छे तो जवाब मा लक्षू नसीबदार चोथ हुछे शाह जहाना मोटा पुथ्रणो नार्णा खाली जग्या हतू तो जवाब मा उसे दारा oral त्यार बात्यमाँ पांच मुछे महाराना प्रतापना घोडान नार्णा खाली जग्या हतू तो जवाब मा उसे चेतक चट हूँ छे गुजरात विजह नी यात मा अग बरे खाली जग्या नामनों दर्वाजों बंधावियो हतो तो जवाब मा उसे बोलन दर्वाजों साथ मुझे जहांगेना दर्वाननों प्रख्याद चित्रकार खाली जग्या हतो तो जवाब मा उसे मनसूर त्यार बाद जो ये B, बंद बेस्टा जोड़का जोड़ों तो विध्यातिमीत्रों अहीं आपने विभाग A, O अने विभाग 2 आपेला छे तेमा आपने योगेरी ते जोड़का जोड़वाना छे तेमा पेलू छे बाबर तो तेनी सामे जवाब माँवसे D, बाबर नामा लखनार शासक B, जुचे शेर शास सूरी तो जवाब माँवसे A, ग्रांटर क्रोर बनाधर शासक 3, जुचे अकबर तो तेनी सामे जवाब माँवसे D, इन्हे इलाही, संप्रदाईना स्थापक चोथुचे महाराणा प्रताप तो जवाब मा आउसे मेवाडना प्रतापी राजवी पाच मुझे छत्रोपती शिवाजी तो जवाब मा आउसे C. हिंदू सम्रात तरीके प्रख्यार त्यारबा जोहे प्रष्ट नंबर 3-E निचेना दरेक विधानना खोटा शब्द पड छेको मारी विधान खरू बनाओ तेमा पेलू उचे पाणिपतना प्रत्थम युदमा बाबर और अने इब्राहिम लोदी नो विज़ाई थयो हतो तेमा अपने इब्राहिम लोदी पर छेको मारवानों छे जेती साचुवाक्य बन्चे पाणिपतना प्रत्थम युदमा बाबर विज़ाई थयो हतो तेमा बीजू छे उमा युए दिल्ली इतनी पासे ओरंगाबाद अने दीन पना नामनु नगर वसावियो हतो तेमा साचुवाक्य बन्चे उमा युए दिल्ली नी पासे दीन पना नामनु नगर वसावियो हतो तरीर जुचे, अक्बरे फतेपुर सिकरी औने अहमत नगर्दने पोतानी राशदानी बनावी हती तैमा जाक्बाटे मा चोथुचे, जहांगी नीडी प्रतिभाशाडि पतनी नूर जाहा ऑने मुम्ताज हती तो तेमा साचु वाक्य बन से जहांगी नी चतुर औने प्रतिभाशाली पत नी नुट जहा हती पांच मुझे अकबन नी सामे पड़नार महान शिवाजी औने राणा प्रताप हता तो जवाब मा उसे अकबन नी सामे पड़नार महान राणा प्रताप हता त्यार बातिमा बीचे निचे ना प्रश्णों ना उत्तर एक ब्य वाक्यों मा लखो तेमा पेलू छे मुगल साम्राज्य मा थहेला शासको जणावो तो जवाप मा लक्षु बाबर, हुमायू, अकबर, शाजाहाद, जहांगीर औने ओरंगज्यव बीजू छे, हुमायू अफसान केवी रिते थयू हतु तो जवाप मा लक्षु अकबर, अकबरी बदा धर्मों ना उत्तम तत्वने समाविष्ट करी ने दिन हे इलाही नामना संप्रदाईने स्थापना करी हती तेने रामायन, महाभारत, अर्थवेट, पंच, तत्रते मच, बैबल अने कुरान जेवा महान ग्रन्थोने फार्ट सीमा अनुवाद करावियो हतो आथी येम कई शकाई के अकबर धर्मसहिष्णू शासक बनी शक्यो तेरबाती मा चोतुँजे पाली पत्नु बीजो युद्ध कोनी-कोनी वच्ये थयो हतो आ युदमा कोनो विजय थयो हतो तो जवापमा लक्षू पाली पत्नु बीजो युद इस विशन 556 मा अकबर अने हेमु वच्ये थयो हतो ये युद्मा अकबन नो विज़े थयो हतो। संगीतकार हतो। अने अकबन नो रत्नो मानो एक हतो। त्यारबन आठ मो सवल्ची शाह जहाना समय मा विशेश बान कामो शाह माटे थया हता। तो जवाब मा लग्षु शाह जहां कला, साहित्य अने स्थापत्य नो चाहक हतो। शाह जहानों समय मुगल सामराजेना स्थापत्योंनों सुवन यूक गणाई छे। कारण के तेने ताज महेल मोती मस्जीद लाल किलो अने शाह जहाना बात जेवा स्थापत्योंनों निर्माण कराव यू हतु। आम शाह जहाना स्थापत्य प्रेम ना लिधे विशेश बानकामों थया त्यार बाजुए प्रश्ट नंबर चार ए मने ओलखो तेमा पेलू छे में पाणिपतना प्रथम युद्धमा तोपोनों उप्यों कर्यों हतो तो जवाब मा आउसे बाबर तो जवाब मा आउसे अकबर तो जवाब मा आउसे बीडबल तो जवाब मा आउसे बीड़गादास राठोड तेर बाद तेमा बीड़े निचे ना प्रश्णों ना उत्तर बेतर वाक्यों मा लखो तेमा पेलू छे चेर शाहने शासकत्ता सुधारकना रूपमा याद करवामा आवे छे तो जवाब मा लख्षू चेर शा इस्विशन पंदर सो चालिस्थी इस्विशन पंदर सो पिस्टालिस्थ ना पांच वर्षना शासनकार दरम्यान अनेक सुधारावो करिया हाता तेमा नमुख्य सुधारा नीचे प्रमानेच छे पेलू चार जाहल चोर लूटारावनो भई नाबूत करी राज्येमा शान्तिस थापी हती बीजू तेने गोडे सवार खेप्यावो शरू करी ने नवी टपाल व्यवस्ता शरू करी हती तेने वेपारिवो अने यात्रारोवो मा ते धर्मा शालावो बांध भी हती चोतू तेने रुप्यानों चलन शरू कराव्यो हतू वगेरे सुधारा कराव्या हता तेरबा तेमा बीजू चे अकबना नव रतनो अने तेने विशेष्टा जणावो तेमा पेलू चे अबूल फजल तेने विशेष्टा इतिहासकार तेरबा चे बीजू फ़ेजी तेमा मध्यकालीन फाटसी कवी त्रीजू तान सेल तो ते नौन पात्र संगीत तगन अने गायक हता चोतू बिरबल ते कुशागर बुद्धिवान हता पाच मुँ टोडर मल तो ते महिसूल अने नाणा मंत्री हता छट्ठू मानसी दक्ष से नाना नायक हता त्यारबा साथ मुझे अबदूल जहिम खाने खाना ते प्रख्यात कवी हता आठ मुँ फकिर अजियोत दीन ते अकबनना सलाकार हता नवमु मुलादो पी आजो ते हाजर जवाब अने तीवरब बुद्धिशाली हता त्यारबा ते मां त्रीजो सवाल छे अकबनना समे मां कया कया प्रख्यात बानकामों थया हता तो जवाब मा लक्षू अकबरे फतेपू सिक्री नामनू नगर्विक सावी तेने पोतानी राष्टानी बनावी हती अने घणा बदा जानी ता बानकामों नी रचना करी हती छेमके बुलंदरवा जो सलिम रिचिष्टी निदर्गा, मस्जीड, पंच महल वगेरे आ उप्रान तेमने आगरामा एक पव्यकिलानू निर्मान करावी हती त्यारबा ते मां चोथो सवाल छे मनसबदारी महिसूल प्रथाविशे नोंध लखो तो जवाब मां लक्षू मनसब एटले जागिर, मनसब दारी पद्धती सेन्य अने महिसूल एम बन्ने साथे संक्राईली हती मनसब दारी पद्धती मां महिसूल नों दर वार्षिक उपजना एक तुट्याउन सभाग जेटलो हतो मनसब दारी जागिर नों वड़ो हो वा थी ते जागिर मां थी महिसूल उग्रावतो हतो अने पोतानी जागिर ना विस्तान नों काहिदो अने व्यवस्ता जावतो हतो त्यार बाते मां पांच मों सवाल छे हल्दी घाटी युद विशे तमारा शब्दों मा नोंस तयार करों तो जवाब मा लक्षू हल्दी घाटी इतिहास मा महराना प्रताप अने अकबर्वचे थेला युद माटे प्रसिद्ध छे ते राजस्तान राजिय मा एक लिंग जी थी अढ़ार केलोमीटर दूर आवेलू छे ते अरवल्ली परवत मालामा एक घाट मार्ग छे आस्तान नों नाम हल्दी घाटे पड़ियू कारण के अहीनी माटी हल्द जेवी पीली छे आयुद मा महराना प्रतापनी हार्थ धई हती आप रसंग साथी घणी बदी वार्तावो अने प्रसंगो पन इतिहास माथी मले आवे छे त्यार बाजुए प्रस्ट नंबर पांच निचे आपेल पात्रणों टुक मा परीजय आपो तेमा पेल उचे शाह जहा तो तेना विसे लक्षू जहांगिनना आवसान बार शाह जहा इस विशन 1627 मा दिल्लीनी गाली उपर बेठो शाह जहा है दक्षिन पारतमा दोलता बार अहमन दगर गोलकोंडा अने विजापूर विजययों मेलव्या हता शाह जहा कला स्थापत्यों नो प्रेमी हतो शाह जहानों समय कला अने स्थापत्यों सुवन युग गणाये छे शाह जहा तेना सुप्रसिद्ध बांध कामोने लिधे इतिहासमा मेहलोंनो बांधना तरीके जानीतो छे तेरबा तेमा बीजू छे विद दुर्गादास राठोड तो तेना विशे जुए भीद दुर्गादास राठोड मारवाडना शासक जेश्वन सीना मंतरी अश्करन राठोडना पुत्र हता तेमनी तुलना राणा प्रताप साथे करवामा आवे छे ओरंग जेबना समय मा तेमने तेनू आधि पत्य स्विकार्यों न हतु तेरबाते मा तरी जोचे अबुल फजल तेना विशे जुए अबुल फजल अकबनना नव रत्नो माना एक व्यक्ती हता अबुल फजल अकबनना ग्रंथ मा अकबननी जिवन कथा आलेंखी छे तेने महा भारतनों अनुवाद करियो हतो तेम अज टेमने बाइबलनों फार्ट सी भाषामा अनुवाद करियो तेरबाते मा जोथूचे महा राणा प्रताप तो तेना विशे जुए मुगल सामराजे मा अकबननी सामे मेदाने पड़नार महा राणा प्रताप मेवादना प्रतापी राजवी हता अकबर ये मेवाड पर आक्रमन करता बन्ने वचे हल्दी घाटेनों युद्ध थयू अकबर विजई थया परन्तु राणा प्रतामे उद्धे पुर्थी आसपासना विस्तारों मा पोतानी सत्ता स्थापी संगर्ष चालूच राख्यो हतो बन्ने वचे समझुती ना अनेक प्रयत्नों थया परन्तु राणा चितोट छोडवा तयार नहता 51 वर्षनी वए तेमनों अवसान थयू त्यार बाद जुए प्रश्ट नमबर 6 मांग्या मुझे प्रवुत्ती करो तेमा पेलू छे नीचे आपेला कोष्टक मा ती मुगल समेंना 5 सासको और चार बांत कामों शूधी कोष्टक नी नीचे आपेल जग्या मा लखो तो विद्याति मित्रों ही आपणे मुगल समेंना 5MI 6 अने 4 बांत कामों ना नाम शूधी ने लखवाना छे तो तेमा जो ये शासकों मा पेलू बाबर बीजू शा जहा तरीजू अकवर चोथू हुमायू अने पांचमु जहांगीर तेमा पेलू बुलन्दर वाजो बीजू लाल किलो, तरीजू मोटी मस्टीर अने चोथू ताजमहल त्यार बाद तेमा बीजुचे नीचे आपेली जग्यामा समाचार पत्रों सामाई को शाड़ा पुस्तकाले इंटरनेट के तमारा शिक्षक नी मदथी दर्शाओं मा आवेल चित्रों मेल विने चोटाडो अने तेनी विगतो जणाओ जे मापेलूचे बुलन दर्वाजो तेर बाद चे लाल किलो तेर बाद चे दिवाने खास अने ताज महल तो विध्यात्ती मित्रों तम्या सोल्यूशन जो यू सामबड़ यू अने समझ जया ते बडल आपनो खुब खुब आभार ते मज आ वीडियो ने लिंक तम्ये तमारा मित्रों अने दोस्तों ने जरूरती शेयर कर जो